उत्रखन के धस्ते जोशी मट को बचाने के लिए धामी सरकार एक्शन मोड में आ गई है। इसी कड़ी में राजसरकार ने खतरनाक हो चुके भवनों का सर्वे कराने और खतरे के हिसाब से उन्हें समवेदनशील, अती समवेदनशील और बफर जोन में बाटने का फैसला किया है। बतादे की घरों को तीन जोन में बाटने का फैसला सीम धामी के मौका मौाइना के बाद लिया गया है। राजसरकार की मुस्तैदी का अंदाजा इससे लगाया जा सकता है कि सीम के सचिव और मिनाक्षी सुन्दरम ने भी खुद जोशी बंड में ही डेरा डाला है।